ये वन के ऊपर एक्सक्लेमेशन है, टू के ऊपर, थ्री के ऊपर इसको देखा हुआ है, नाम नहीं पता, चार के ऊपर डॉलर, पाँच के ऊपर परसेंट, छः के ऊपर क्या है?
कंप्यूटर कीबोर्ड में दिया गया symbols हम लोग कई बार यूज़ तो करते हैं, मगर उनमें से कई symbols का नाम हमको पता नहीं होता। आज कंप्यूटर कीबोर्ड में दिया गया symbols के नाम जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव, आप सबको मेरे चैनल पर स्वागत है। कंप्यूटर रिलेटेड अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नई वीडियोस का तुरंत नोटिफिकेशन मिल सके। आज हम लोग कंप्यूटर कीबोर्ड में दिए गए symbols के बारे में बात करेंगे। कंप्यूटर कीबोर्ड में दिए गए symbols का इस्तेमाल हम लोग डॉक्यूमेंट प्रिपरेशन में या फिर अरिथमेटिक या साइंटिफिक कैलकुलेशंस में यूज़ करते हैं। इसके अलावा हम लोग कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में भी इनका इस्तेमाल करते हैं। अगर आप कंप्यूटर फील्ड में ही काम करना चाहते हैं या फिर कंप्यूटर रिलेटेड टॉपिक्स में आपको इंटरेस्ट है तो आपको ये symbols जानना ज़रूरी है। बहुत सारे लोग ये symbols का इस्तेमाल तो करते हैं मगर इनका नाम पता नहीं होता। आज हम लोग इनका नाम जानेंगे। इससे पहले वीडियो शुरू करें, मैं आपको एक बात बता दूं, अगर कीबोर्ड में कोई की के ऊपर दो symbols हैं, यानी कि ऊपर और नीचे, तो सिर्फ अगर की प्रेस करेंगे तो नीचे वाला symbol प्रिंट होगा। अगर शिफ्ट के साथ वो की को प्रेस करेंगे तो ऊपर वाला symbol प्रिंट होगा। तो हम लोग टाइपिंग की के पहला जो स्विच है उससे चालू करते हैं, मतलब टैब की के ऊपर जो स्विच है उससे चालू करते हैं। टैब की के ऊपर जो की है उसके ऊपरी हिस्से में जो symbol है उसको टिल्डे बोला जाता है। इसी की के नीचे जो symbol है उसे बैककोट बोला जाता है। टिल्डे को शिफ्ट के साथ और बैककोट को नॉर्मल प्रेस करें। वन के ऊपर जो symbol है उसे एक्सक्लेमेशन मार्क बोला जाता है। इसको शिफ्ट के साथ दबाएं। टू के ऊपर जो symbol है उसे एट या एम्परसैंड बोला जाता है। इसको कई लोग एट the rate भी बोलते हैं। हम लोग इसे ईमेल एड्रेस टाइप करने के लिए यूज़ करते हैं। नंबर थ्री के ऊपर जो symbol है इसका पॉपुलर नाम हैश है। इसको नंबर साइन या पाउंड या फिर शार्प बोला जाता है। नंबर फोर के ऊपर जो symbol है उसे डॉलर बोला जाता है।
नंबर फाइव के ऊपर जो सिंबल है उसे परसेंट बोला जाता है। नंबर सिक्स के ऊपर जो सिंबल है उसे कैरेट बोला जाता है या फिर सर्कुमफ्लेक्स भी बोल सकते हैं। नंबर सेवन के ऊपरी हिस्से में जो सिंबल है उसे हम एंड सिंबल के नाम से जानते हैं। इसका नाम एम्परसैंड है। नंबर एट के ऊपर जो सिंबल है जनरली स्टार बोलते हैं, इसका नाम है एस्टेरिस्क। हम इसको मैथमेटिकल कैलकुलेशंस में मल्टीप्लिकेशन के लिए यूज करते हैं। नंबर नाइन के ऊपर जो सिंबल है उसका नाम ओपन पैरेंथेसिस है। नंबर जीरो के ऊपर जो सिंबल है उसे हम क्लोज पैरेंथेसिस बोलते हैं। ओपन पैरेंथेसिस और क्लोज पैरेंथेसिस के पेयर को पैरेंथेसिस बोला जाता है। उसके बाद जो की है उसके ऊपरी हिस्से में एक बड़ा लाइन और नीचे एक छोटा लाइन है। ऊपर के बड़े लाइन को अंडरस्कोर बोला जाता है। वही की के निचले हिस्से के छोटे लाइन को माइनस, डैश या फिर हाइफन बोला जाता है। उसके नेक्स्ट की के ऊपरी हिस्से के सिंबल को प्लस बोला जाता है और उसी की के निचले हिस्से के सिंबल को इक्वल बोला जाता है।
अब हम लोग दूसरे लाइन को जाते हैं। इसमें लेटर पी के बाद जो स्विच है उससे हम चालू करते हैं।
अल्फ़ाबेट की पी के बाद जो की है उसके ऊपरी हिस्से के सिंबल को ओपन ब्रेस या ओपन करली ब्रैकेट बोला जाता है। उसी की के निचले हिस्से के सिंबल को हम ओपन ब्रैकेट बोलते हैं। उसके नेक्स्ट की के ऊपरी हिस्से के सिंबल को हम क्लोज ब्रेस या क्लोज करली ब्रैकेट बोलते हैं। इसी की के निचले हिस्से के सिंबल को हम क्लोज ब्रैकेट बोलते हैं। ये दोनों सिंबल के पेयर को ब्रेसेस या करली ब्रैकेट बोला जाता है और ये दोनों सिंबल्स के पेयर को हम लोग ब्रैकेट या फिर स्क्वायर ब्रैकेट बोलते हैं। इसके नेक्स्ट की के ऊपरी हिस्से के सिंबल को पाइप या फिर वर्टिकल बार बोला जाता है। इसी की के निचले हिस्से के सिंबल को बैकस्लैश बोला जाता है।
अब हम लोग टाइपिंग कीज के तीसरा लाइन यानी कि अल्फ़ाबेट का दूसरा लाइन जो कि लेटर एल के बाद के स्विच को चालू करते हैं।
लेटर एल के नेक्स्ट की के ऊपरी हिस्से के सिंबल को कोलोन बोला जाता है। उसी की के निचले हिस्से के सिंबल को सेमीकोलोन बोला जाता है। उसके नेक्स्ट की के ऊपरी हिस्से के सिंबल को कोटेशन मार्क या फिर इन्वर्टेड कॉमा बोला जाता है। इसको कोट भी बोला जाता है। उसी की के निचले हिस्से के सिंबल को एपोस्ट्रोफी या फिर सिंगल कोट बोला जाता है।
अब हम लोग टाइपिंग कीज के चौथा लाइन यानी कि अल्फ़ाबेट कीज के तीसरा लाइन लेटर एम के बाद जो स्विच है उससे चालू करते हैं।
लेटर एम के नेक्स्ट की के ऊपरी सिंबल को लेस देन बोला जाता है।
इसी की के निचले हिस्से में जो सिंबल है उसे कॉमा बोला जाता है। इसके नेक्स्ट की के ऊपरी हिस्से में जो सिंबल है उसे ग्रेटर देन बोला जाता है। इसी की के निचले हिस्से के सिंबल को फुल स्टॉप या फिर डॉट या फिर पीरियड बोला जाता है।
ये दो सिंबल एंगल ब्रैकेट के नाम से भी जाने जाते हैं।
उसके नेक्स्ट की के ऊपरी हिस्से के सिंबल को क्वेश्चन मार्क बोला जाता है। इसी की के निचले हिस्से के सिंबल को स्लैश या फिर फॉरवर्ड स्लैश बोला जाता है। इसको कैलकुलेशन में हम लोग डिवीजन सिंबल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं।
आइए अभी कंप्यूटर कीबोर्ड में न्यूमेरिक कीपैड में दिया गया symbols के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। न्यूमेरिक कीपैड में पांच सिंबल दिया गया है। एक है फॉरवर्ड स्लैश, एक है एस्टेरिस्क, एक है माइनस, प्लस और फुल स्टॉप या डॉट। ये पांच सिंबल हमने टाइपिंग कीज़ में भी अभी डिस्कशन कर लिए हैं। यही symbols टाइपिंग कीज़ में भी है, न्यूमेरिक कीपैड में भी है। आप इसको कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो पांचों सिंबल मैथमेटिकल कैलकुलेशंस में बहुत बार यूज होता है। स्लैश या फॉरवर्ड स्लैश को हम लोग डिवीजन में, एस्टेरिस्क या स्टार को मल्टीप्लिकेशन में, माइनस या डैश को हम सब्ट्रैक्शन में, प्लस को एडिशन के लिए, डॉट या फुल स्टॉप को हम लोग डेसिमल सिंबल के लिए यूज़ करते हैं। और मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करना ना भूलें और दूसरों को शेयर ज़रूर कीजिए। नमस्कार, जय हिंद। कंप्यूटर रिलेटेड अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नई वीडियोस का तुरंत नोटिफिकेशन मिल सके।